बालको प्रबंधन की ओर से बेलगीरी बस्ती में चैल्ड केर सेंटर की शुरुवात की गई है इसका उधगाटन परसा भाटा के पार्षद श्री सर्वन किरन ने किया उन्होंने बालको की ओर से चलाय जा रहे समुदाइक विकास कारक्रमों की सराना करते हुए कहा कि बालको फाउंडेशन के सहीयोग से बालको के गोदलिये गाउं और आसपास के छेत्रों में चैल्ड केर सेंटर खोले गए हैं इन सेंटरों का उध्देश ऐसे बच्चों की देख भाल करना है जिनके मातापिता कामकाजी हैं सेंटर में धाई से पांच वर्षत के बच्चों को ना फिकरन के बाद आसपास के ग्रामीन शेत्रों का विकास तेजी से हो रहा है गाउं में बालको प्रवंधन की ओर से अनेक योजनाय चलाई जा रही है जिनसे ग्रामीनों के समाजिक आर्थिक इस्तर को उचा बठाने में मदद मिल रही है जब से इस्टरलाइट के हाथ में गया है यहां समाज के उपर और समाज के आर्थिक के उपर इनका एक निश्चित सुजबुज बना हुआ है इस्तर के समाजिक विकास के लिए यहां के बच्चों के लिए युवाओं के लिए महिलाओं के लिए इनके पास अनेक कारिक्रम है उस कारेक्रम के कड़ी में इन्होंने हमको बिलगडी नाला को एक बाल बाड़ी के अंदर का सिक्रिती देखे इस बस्ती के लिए एक बहुत ही अच्छा कारी हुआ है इसके लिए मैं बालको का इस वार्ड के तरप से अभारी रहूँगा और ऐसे कारियों के लिए मैं चाहू से औगत कराया आज इस चाइल केर सेंटर का उद्गाटन बालको एवंग इस्टरलाइट फांडेशन के मदब से किया जा रहा है यह चाइल केर सेंटर यहां पर के थाई साल से पास साल के जो बच्चे हैं जो स्कूल नहीं जाते हैं और यहां पर आस-पास मेरा करके खेलते रते हैं जिनके अभिवावग गन है वो बाहर रुजगार के लिए काम करने के लिए जाते हैं बच्चों का देख भाल घर में बढ़िया तरीके से नहीं हो पाता है वैसे बच्चों के लिए यह चाइल केर सेंटर यहां पर खोला गया है महिलाय यह जो भी पुरोष है जब पर बेलगरी में शुरुआत किया गया है और हमें उमीद ही नहीं फूर विस्वास है कि आप सभी लोग इस सेंटर को बढ़िया तरीके से चलाने में अपना पूरा सहयोग देंगे और अपने बच्चों को नियमित रूप से अपने सेंटर में भीजेगे